के लिए कुछ भी करो, ये आएगा अपने हिसाब से। आ यूट्यूब पे भी लाइव है, सोचा होगा कि चलो कर देते हैं, यूट्यूब पे लाइव बंद कर देते हैं। हो गया, ऐप पे भी कर दिया ना, करो रिकॉर्डिंग अभी ऑन नहीं करना, जब ऐप पे लाइव कर दोगे, पढ़ना शुरू कर देंगे तब रिकॉर्डिंग ऑन। कैसे चला लोग लाइफ के लिए इतना अनसिंसियर होता है, पता नहीं, हमको भी सच में पता नहीं। अभी वो लड़का है मथुरा से, वो बोला तीन साल से सर हमको ये नहीं पता है कि इस धरती पर क्या क्या हुआ है, हम सिर्फ पढ़ ही रहे हैं तीन साल से। साइंस से सर डर लगता है, बाकी सब्जेक्ट हो गया है। आ, हम बोले तो आया यहाँ क्यों? बोला सिर्फ मिलने आए हैं सर, मथुरा से खाली मिलने आया, वो रुक रहा है, रात में रुकेगा, फिर एक दो किताबें हैं वो लेके जाएगा। कितना हार्डली डेडिकेटेड है वो देखो, आएगो ये डेडिकेशन है, बाप रे। मेरे बारे में कमेंट्स कर देता है कि सर तो लेट से आते हैं, हम तो टाइम से आ गए हैं। टाइम से आए हैं ना, आ तुम चोटा बारिश में नहीं आया है, कोई बात नहीं। हम चला अपने चार साल के कैरियर में, पूरा इंजीनियरिंग के कैरियर में एक सिंगल डे सिंगल क्लास का एब्सेंट नहीं है। चाहे एक सौ एक बुखार है तो क्लास में है, सर्दी है, फलना है, चिलना है तो क्लासे में, बॉडी को ले जाके रख देते थे। अब देखो ये वो कमेंट्स भी आ गया, पढ़ें या ना पढ़ें, तो ना समझेगा मुन्ना। समस्या ही है ना कि तुम्हारा हेलो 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 हो गया। हाँ।
काहे नहीं हुआ? होगा नहीं कि हो जाएगा। कीजिए ना तो कीजिए, हम हैं, किसी को भेजबे नहीं किए होंगे। वो लिंक सेम कॉपी पेस्ट करने से नहीं होता है। देखिए कोई जुगाड़ कीजिए। हेलो, हो रहा है? इससे पहले किए हैं? इससे पहले ऐसा हुआ है? जैसे इससे पहले ऐसा हुआ है कभी? Hello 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 hello, हो गया? शुरू करें? रिकॉर्डिंग ऑन करो। बेसिक ऑफ ELECTRICITY यही चल रहा था, कर दिया। Basic of ELECTRICITY.
अब चला गौर फरमाइएगा, बेसिक ऑफ ELECTRICITY की अगर हम बात करें तो हमने इसमें पढ़ाया था कल परमाणु। क्या पढ़ाया था? परमाणु। परमाणु के बाद हमने आपको पढ़ाया था कि परमाणु के नाभिक में न्यूट्रॉन और कौन होता है? प्रोटॉन। कहता है परमाणु जो होता है यह मुख्यतः प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन का बना होता है। प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, इलेक्ट्रॉन को मौलिक कण कहते हैं। कौन कण कहते हैं? जिसमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन कहाँ होता है? नाभिक में। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन कहाँ होता है? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन कहाँ होता है? नाभिक में। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होता है नाभिक में। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन नाभिक में होता है और इसके चारों तरफ कौन चक्कर लगाता है? इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन हम बोले थे दीर्घवृत्ताकार पथ पर चक्कर लगाता है। तो देखो प्रोटॉन, न्यूट्रॉन तथा इलेक्ट्रॉन प्रकृति में कौन कण है? मूल कण माने जाते हैं। प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन कल हम पढ़ाए दिए थे ये, पर प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन परमाणु के कहाँ होते हैं? नाभिक में विद्यमान रहते हैं, जो परमाणु का केंद्रीय सघन भाग। ये परमाणु का केंद्रीय सघन भाग है जिसमें कौन कौन रहता है? प्रोटॉन, न्यूट्रॉन। यही ना परमाणु का केंद्रीय सघन भाग है। परमाणु का जो केंद्रीय सघन भाग है वो यही है जिसमें कौन कौन रहता है? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। आ इलेक्ट्रॉन चारों तरफ क्या करता है? चक्कर लगा। हम बोले थे इलेक्ट्रॉन का प्रवाह ही क्या है? विद्युत धारा। इलेक्ट्रॉन का प्रवाह विद्युत धारा है। इलेक्ट्रॉन का प्रवाह क्या है? विद्युत धारा है। इलेक्ट्रॉन का प्रवाह क्या है? विद्युत धारा है। अब गौर फरमाइएगा, हमने आपको कहा था कि इलेक्ट्रॉन पर जो चार्ज होता है वो minus one point six into ten to the power minus nineteen coulomb होता है। प्रोटॉन पर जो चार्ज होता है plus one point six into ten to the power minus nineteen coulomb होता है। दोनों पर चार्ज का परिमाण समान होता है, लेकिन आवेश विपरीत, एक पर माइनस होता है तो एक पर प्लस होता है। क्लियर है? और न्यूट्रॉन पर चला कोई आवेश नहीं होता। और ये हमेशा ध्यान रखिएगा, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन कहाँ होते हैं? नाभिक में। और इलेक्ट्रॉन चारों तरफ चक्कर लगा। और जो बाह्यतम कक्षा का इलेक्ट्रॉन है इसको हम लोग मुक्त इलेक्ट्रॉन या संयोजी इलेक्ट्रॉन कहते हैं। यही ना बात है। तो कहते हैं चला प्रोटॉन पर plus one point six into ten minus nineteen coulomb का आवेश होता है और, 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 और इलेक्ट्रॉन पर, इलेक्ट्रॉन पर minus one point six into ten minus nineteen coulomb का आवेश होता है। न्यूट्रॉन आवेशहीन होता है। न्यूट्रॉन क्या होता है? आवेश। अब देखो चला हम लोग मुक्त इलेक्ट्रॉन की बात कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं? इसी का प्रवाह विद्युत धारा है। मुक्त इलेक्ट्रॉन का प्रवाह क्या है? विद्युत धारा। अब ध्यान दीजिएगा, जैसे ये नाभिक है, क्या है ये चला? नाभिक है और इसके चारों तरफ़ चला चक्कर लगा रहा है इलेक्ट्रॉन। ये इलेक्ट्रॉन तो ये जो सबसे बाह्यतम कक्षा का इलेक्ट्रॉन तुम देख रहे हो, इसी इलेक्ट्रॉन को हम लोग कहते हैं मुक्त इलेक्ट्रॉन। कौन इलेक्ट्रॉन? ये जो बाह्यतम कक्षा का इलेक्ट्रॉन है, इसी को हम लोग कौन इलेक्ट्रॉन कहते हैं? मुक्त इलेक्ट्रॉन। तो इसी का ना प्रवाह विद्युत धारा है। और ये हमेशा ध्यान रखिएगा, इधर से इधर जब जाइएगा ना तो ऊर्जा बढ़ता है। क्या बढ़ता है? ऊर्जा बढ़ता है। ऊर्जा क्या होता है? बढ़ता है। तो ध्यान दीजिएगा, अधिकांश धातु, हम बोले थे धातु ही ना चालक है। धातु क्या है? चालक। अधातु कुचालक। अर्धचालक हो गया सिलिकॉन और जर्मेनियम, जेकरा में थोड़ा चालन होगा, थोड़ा चालन नहीं होगा। धातु हमेशा क्या है? सुचालक। और धातु का चला जितना धातु है सबके बाह्यतम कक्षा में एक, दो, तीन इलेक्ट्रॉन। कितने इलेक्ट्रॉन? अब देखो, कहते हैं अधिकांश धातु, अधिकांश कौन चला? धातु के अंतिम कक्षा में केवल एक या दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, जिन्हें कौन इलेक्ट्रॉन कहते हैं? मुक्त इलेक्ट्रॉन कहते हैं। और धातु के बाह्यतम कक्षा में सात होता है, तो चला आठ होने से स्टेबल होता है। अब ध्यान देना कि अधातु विद्युत के कुचालक क्यों होते हैं? अधातु विद्युत के कुचालक क्यों होते हैं? गौर फरमाइएगा तो समझ में आ जाएगा। कहते हैं ये मान लीजिए कि सोडियम है, सोडियम होता है ग्यारह, इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अगर पता होगा दो आठ एक, दो आठ एक होता है। क्लोरीन ले लीजिए, इसका होता है सत्रह, इसका होता है दो आठ सात होता है। तो अब देखिए चला, ई जो सात है, ई एक ग्रहण करेगा तब आठ होगा, ई एक का त्याग करेगा। एगो बात करिए कि जिसका हम, जिसको हम ग्रहण करेंगे क्या उसका प्रवाह होगा, या जिसको हम त्याग कर देंगे उसका प्रवाह होगा? पक्का ना? तो ई चला इलेक्ट्रॉन को ग्रहण, ई अधातु है, क्या है ये? ई अधातु है और ई क्या है? धातु है। क्या है ये? ध्यान से समझना, ई क्या है? आ ई क्या है? धातु। अधातु क्या करता है? इसके बाह्यतम कक्षा में किसी का भी बाह्यतम कक्षा में आठ गो हो जाएगा तो स्टेबल हो जाएगा। किसी के भी बाह्यतम कक्षा में आठ हो जाएगा तो वो स्टेबल हो जाएगा। बोलो हाँ। किसी के भी बाह्यतम कक्षा में अगर आठ इलेक्ट्रॉन हो जाएगा तो वो क्या हो जाएगा? स्टेबल। अब देखो, ई एगो का त्याग कर देता है तो एकरा बाह्यतम कक्षा में आठ बच जाएगा, और एगो ग्रहण कर लेता है तो एकरा बाह्यतम कक्षा में आठ होगा। इस सात को ग्रहण करेगा क्या? आ इस सातों का त्याग करेगा क्या? तो अधातु हमेशा इलेक्ट्रॉन ग्रहण करते हैं। क्या करते हैं? आ धातु हमेशा इलेक्ट्रॉन त्याग करते हैं। तो त्याग किसी चीज का कीजिएगा तब ना प्रवाह होगा। तो इसी त्याग करते हैं तब प्रवाह होता है किसका?
इलेक्ट्रॉन का। ये त्याग नहीं करता है, क्या करता है? ग्रहण करता है। हम लोग चला खाना खाते हैं, आ, पानी पीते हैं तो ग्रहण करते हैं तो उसका प्रवाह नहीं होता। हम लोग टॉयलेट कर देते हैं, प्रवाह हो जाता है। बोलो न रे, जकर त्याग कीजिएगा ओकर प्रवाह होगा, जकर त्याग कीजिएगा ओकर प्रवाह होगा। तो देखिए, इसीलिए हम कहते हैं कि धातु इलेक्ट्रॉन का त्याग करता है तो उसका प्रवाह होता है। क्या होता है? अधातु इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है तो इसका प्रवाह नहीं होता। इलेक्ट्रॉन का प्रवाह ही विद्युत धारा है, इसलिए धातु में इलेक्ट्रॉन का त्याग करने के कारण विद्युत धारा का प्रवाह होता है। तो हम ये कह सकते हैं कि धातु सुचालक है। धातु क्या है? आ अधातु क्यों कुचालक है? क्योंकि त्याग नहीं करता है, ग्रहण कर लेता है। त्याग नहीं करता है, क्या कर लेता है? ग्रहण कर। क्लियर है? अब देखो तो धातु के बाह्यतम कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन? एक, एक, दो, तीन, इसलिए ये इलेक्ट्रॉन का त्याग करता है। एक लाइन हमेशा ध्यान रखना, इलेक्ट्रॉन के कारण विद्युत धारा का प्रवाह होता है, या यूं कहें कि आयन के कारण धारा का प्रवाह होता है। किसके कारण? आयन तो धन भी है ऋण भी है। अगर प्रोटॉन दे देगा, प्रोटॉन का प्रवाह होगा क्या? लेकिन कहीं कहीं होगा, कहां होगा वो हम बताएंगे। चालक तार में मुक्त इलेक्ट्रॉन, मुक्त इलेक्ट्रॉन मतलब बाह्यतम कक्षा का जो इलेक्ट्रॉन है इसी का प्रवाह होता है, इसके कारण विद्युत धारा का प्रवाह होता है। चालक तार मतलब कौन? धातु, जैसे सोना, चांदी। सबसे अधिक चालकता किसकी होती है? चांदी। सोना, चांदी, कॉपर, अल्युमिनियम, इस सब में विद्युत धारा का प्रवाह होता है। क्यों? क्योंकि ये क्या है? धातु है। और धातु है तो क्या करेगा? त्याग। त्याग करेगा तो प्रवाह होगा, प्रवाह होगा तो सुचालक होगा। सही है ना? अब देखो, चला बढ़िया से समझने की चेष्टा करो। चला, बहुत सारे बच्चे हैं जो कमेंट्स ये करते हैं, कभी-कभी यूट्यूब पे हम देखते हैं कुछ कमेंट्स आते रहता है कि सर क्या ये जो 45 मिनट आप पढ़ा रहे हैं उससे कोर्स खत्म हो जाएगा? बच्चे कमेंट्स कर रहे हैं। तो मेरे दोस्त एकदम 100% कोर्स खत्म नहीं, पूरा करके देंगे हम। आप इसके लिए निश्चिंत रहिए। हम आपको बता देते हैं, अगर 20 दिन बाद भी, आज से 20 दिन, 20 दिन बाद एग्जाम होगा तब भी कोर्स हम पूरा करके आपको देंगे, एकदम आप निश्चिंत रहिए। अगर हमको दो-दो घंटे की भी क्लास लेनी पड़ेगी तो हम दो-दो घंटे का भी क्लास लेके कंप्लीट करके देंगे आपको। एकदम आप आंख बंद करके इसके लिए निश्चिंत हो जाइए कि कोर्स खत्म नहीं, पूरा करके देंगे। अगर मान लेते हैं किसी कारणवश 20 दिन बाद आज से परीक्षा हो गया, तो मेरे दोस्त मेरा हम अगला क्लास 9 से 10 जो होगा उसको मैनेज करेंगे, उसको आगे बढ़ाएंगे, 10 से 11 कर देंगे यूट्यूब पे, और नौ तुमको 8 से 10 पढ़ा देंगे, और शनिवार रविवार सुबह शाम दो दो घंटा बुला के पढ़ा देंगे।
नम तुम निश्चिंत रहो। दो घंटा सुबह पढ़ाएँगे, चौदह को चैप्टर है तो दो घंटा सुबह पढ़ाएँगे तो एक चैप्टर हो जाएगा, दो घंटा शाम पढ़ाएँगे तो एक चैप्टर, बहुत सारा चैप्टर छोटा छोटा भी है, ऐसा नहीं कि सब चैप्टर बड़ा है। तो दो, एक चैप्टर सुबह एक चैप्टर शाम, दो शनिवार रविवार बुलाएँगे तो चार चैप्टर हो जाएगा। एक शनिवार रविवार में चार, एक चैप्टर सुबह एक चैप्टर शाम, शनिवार और रविवार में क्या चैप्टर चार, और दो को बुला लेंगे तो आ छह को इधर पढ़ा देंगे मंडे टू फ्राइडे में तो खत्म नहीं हो जाएगा। तो दो सप्ताह बहुत हो गलो। आज चला जोड़ल है हमर, तुम बोलो ना कंप्लीट करना है तो हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। आज से डेट तुम किट दोगे, इतना डेट को हमको कंप्लीट चाहिए, कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं। अचला हमको ही नहीं समझ में आता है कि तोरा लगता है कि हम ये रिस्क लेंगे कि हजारों बच्चों का पैसा लेके कोर्स कंप्लीट नहीं करेंगे। हम इतना बुड़बक हैं, सबको जाके कहेगा वो कोर्स नहीं खत्म हुआ है, हमारा कोर्स बिकेगा फिर। इतना कॉमन सेंस खुद का तो रखो यार। हम कंप्लीट चला कोर्स पूरा करके देंगे तुम। अब परीक्षा होगा तो ऐसा थोड़ा रात में एडमिट करा भोरे परीक्षा, परीक्षा होगा तो कम से कम दस दिन का टाइम देगा ना एडमिट कार्ड और एग्जाम के प्रोसेस को लेकर के। दस दिन काफी है, जहीं से कहोगे वहीं से दस दिन में खत्म, पहला से भी दस दिन में, अब बारहवां से भी दस दिन में। अभी तो फॉर्म भराना शुरू नहीं हुआ है। एगो लड़का अभी लिखा है, देखो हम चला हम चाहते थे, हम इस बात का चर्चा नहीं करते, लड़का लिखा है बिहार ELECTRICITY का इसके जाकर कोर्स नहीं लेना, लिखा है उसके, वो लिखा तो एगो लड़का कमेंट्स किया, भाई हम तो लेने वाले थे, बताओ क्यों नहीं ले, नीचे कमेंट्स किया। दूसरा लड़का कहता है ये जो बड़े टीचर होते हैं वो बैच में मात्र 45 मिनट ही पढ़ाते हैं, इसलिए इनसे कोर्स खत्म नहीं होगा, मेरा पैसा तो चला गया। अरे चोटा तू ही बुझ जाता है कोर्स खत्म नहीं होगा, बड़े टीचर हैं तो हम टाइम नहीं दे रहे हैं तो बताओ, हम तो और स्पेशल टाइम 45 से 50 मिनट में हम तो और कंप्लीट कर देंगे सिलेबस, ये मेरा टेंशन है। अब सिलेबस तो क्या करना है, चला 20 को लाइन एक्स्ट्रा बोलते हैं उस सबको काट लेना है, सिलेबस तो 15 दिन में अधिया देंगे। साफे पागल है तो तोरा की कहेंगे, कहता पैसा बुड़लो हमर, ये बड़ा टीचर सब 45 मिनट ज्यादा पढ़ेबे नहीं करता है। कहते हैं चला देखो, मुक्त इलेक्ट्रॉन अधिकांश धातुओं के अंतिम कक्षा में केवल एक या दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। देख लो ये धातु है, एक बाह्यतम कक्षा में एक या दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, और इनका ही क्या करते हैं, जिन्हें मुक्त इलेक्ट्रॉन में देख लो चला यही मुक्त इलेक्ट्रॉन का ये त्याग कर देते हैं। क्या कर देते हैं? हाँ ये देखो ये कैसे इलेक्ट्रॉन का प्रवाह करता है, नाभिक में न्यूट्रॉन और प्रोटॉन है, और इसके चारों तरफ ये इलेक्ट्रॉन देखो तो प्रवाहित हो रहा है, तो ये जो इलेक्ट्रॉन प्रवाहित हो रहा है यही तो विद्युत धारा है, यही क्या है चला, क्या है ये?
ये तार है और इस तार में ये क्या है? क्या है? कहता नाभिक से दूर होने, अब देखो चला, ये जो मुक्त इलेक्ट्रॉन है ये नाभिक से दूर है कि नजदीक है? क्या है? तो कहते हैं नाभिक से दूर होने के कारण ये लगभग मुक्त अवस्था में होता है, इसलिए इसे हम बोले थे ना कल के क्लास में जो हमरा से दूर है मुक्त है, उसे कौन इलेक्ट्रॉन कहते हैं? मुक्त इलेक्ट्रॉन। अब मुक्त इलेक्ट्रॉन के कारण ही, मुक्त इलेक्ट्रॉन के कारण ही आवेश चालक में, ये जो चालक तार है इसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन के कारण आवेश एक जगह से दूसरे जगह जा रहा है। किसके कारण? अब मुक्त इलेक्ट्रॉन बाह्यतम कक्षा का इलेक्ट्रॉन है जिसकी ऊर्जा सबसे अधिक होती है, और जो नाभिक से दूर है कि नजदीक है, और उसी के कारण विद्युत धारा का क्या होता है? प्रवाह होता है। सही है? बताओ, ये जो प्लस चार्ज है इसका प्रवाह होगा क्या? होगा क्या? नहीं होगा। कभी भी मेरा प्रवाह होगा क्या? जब भी होगा जो गेट पर है उसी का प्रवाह होगा। अब कहते हैं चला ठोस धातु के तार में, कौन तार में? अब बढ़िया समझना, अगर हम बात करें चला ठोस धातु के तार में, किसमें? चुट्टा लिखता है सर आपकी मैडम कैसी है? अरे यार हमको पता है चला, हमको ना चीड़ आने लगा है, साफे पागल है, परेशान ना करता है। चला अब क्या ही बोले हम इसको, जाके पूछ लो। ध्यान देना इधर आओ इधर। हम कहते देखो क्या पढ़ा रहे थे, हाँ ठोस में जैसे अगर कोई चालक तार हम ले लेते हैं, चला क्या चीज का तार ले लेते हैं, अगर हम कोई चालक तार ले लेते हैं, इसमें विद्युत धारा का प्रवाह किसके कारण? इलेक्ट्रॉन के कारण। इलेक्ट्रॉन के कारण नहीं, मुक्त इलेक्ट्रॉन के कारण, सही है। और ये ले लेते हैं वैद्युत अपघट्य, ये मान लो विद्युत अपघटनी सेल है और इसमें हम ले लेते हैं वैद्युत अपघट्य। क्या ले लेते हैं? मान लो इसमें पानी ले लिए तो पानी ले लिए तो वो टूट गया H plus, OH माइनस में, और इसमें हम ले लिए चला NaCl, क्या ले लिए? तो ये टूट गया Na plus और Cl minus. अब ध्यान देना, यहाँ तो ठीक है कि नाभिक है जिसमें न्यूट्रॉन और प्रोटॉन है, इसके चारों तरफ इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाता है, तो इस मुक्त इलेक्ट्रॉन का प्रवाह विद्युत धारा है, क्योंकि इसका प्रवाह हो नहीं पाएगा। हो पाएगा क्या? लेकिन यहाँ तो Na plus और Cl minus है, यानी इलेक्ट्रॉन भी है और प्रोटॉन भी है, यानी धन आवेश भी है और ऋण आवेश, और ये सब बह भी रहा है, बोलवे नहीं करेगा। अब इसको कहते हैं वैद्युत अपघट्य। क्या कहते हैं इसको? वैद्युत अपघट्य उसको कहते हैं चला जिससे विद्युत धारा का प्रवाह हो सके। घोल दो प्रकार का, घोल कितने प्रकार का? अभी चला एकदम हम बेसिक पढ़ा रहे हैं तुमको। घोल दो प्रकार का होता है, एक होता है वैद्युत अपघट्य, वैद्युत अपघट्य, आ एक होता है चला वैद्युत अनअपघट्य, वैद्युत अन वैद्युत अनअपघट्य। एक होता है वैद्युत अपघट्य, एक होता है वैद्युत अनअपघट्य। वैद्युत अपघट्य होता है इलेक्ट्रोलाइट, ये होता है नॉन इलेक्ट्रोलाइट। बोलो ना, इससे विद्युत धारा का प्रवाह, धारा का प्रवाह होगा, इससे धारा का प्रवाह, धारा का प्रवाह नहीं होगा। ऐसा भी घोल है चला जिससे धारा का प्रवाह नहीं होता। जैसे एग्जांपल में ले लो वर्षा का जल, किसका जल? वर्षा का जल। और एग्जांपल में ले लो आसूत जल, कौन जल चला? आसूत जल। इसमें जो धारा का, इसमें धारा का प्रवाह नहीं होगा। और इसमें अगर कहोगे वैद्युत अपघट्य की बात करोगे, इसका एग्जांपल ले लो H two S O four, H two S O four, H N O three, इस सब में धारा का प्रवाह होगा। रुक जा, रुक जा। इसमें जो धारा का प्रवाह होगा, जो विद्युत अपघट्य में धारा का प्रवाह होगा मेरी जान, विद्युत अपघट्य में जो धारा का प्रवाह होगा, या HCl ले लो, कौन ले लो? तो HCl का घोल जब लोगे ना तो ये टूट जाएगा H plus आ Cl minus में। तो इसमें प्लस माइनस चूंकि इससे नाभिक से नहीं निकलता है, जनरेट होता है प्लस और माइनस, तो इसमें जो विद्युत अपघट्य में धारा का जो प्रवाह होगा वो प्लस माइनस दोनों के कारण होता है। जबकि किसी चालक तार में जो होता है वो परमाणु होता है, परमाणु के नाभिक में न्यूट्रॉन और प्रोटॉन होता है, उसके चारों तरफ कौन चक्कर लगाता है? इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाता है। तो इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाता है तो नाभिक का प्रोटॉन निकलता नहीं है।
नाभिक का प्रोटॉन इसमें तो घुलने के बाद प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन बन जाता है, इसलिए इसका प्रवाह होता है। तो विद्युत अपघट्य में अगर कहे धारा का प्रवाह, विद्युत अपघट्य में इसमें अगर कहे धारा का प्रवाह, धारा का प्रवाह तो किसके कारण होता है? आयन के कारण। आयन मतलब धन और ऋण दोनों ना। आ इसमें तो धारा का प्रवाह होवे नहीं करता है। आसुत जल या वर्षा का जल में धारा का प्रवाह होता है या शुद्ध जल दे देगा तो उसमें धारा का प्रवाह नहीं होता है। लेकिन अगर कह दे धारा का प्रवाह होता है विद्युत अपघट्य में किसके कारण? आयन बोले तो धन और ऋण दोनों ना। लेकिन अगर चालक तार में विद्युत धारा का प्रवाह विद्युत अपघट्य के कारण, किसके कारण? मुक्त इलेक्ट्रॉन के कारण। जल्दी से लिख लो। अच्छा, जो बच्चे एक बार पढ़े हुए हैं ना, आप इस बार पढ़िए तब आपको पता चलेगा पढ़ाई इसी चैप्टर का कैसे होता है। अब बताओ ना, फॉर्म भरना शुरू नहीं हुआ, कोर्स खत्म करवाने लगा। हो गया? जल्दी लिख। हो गया? हो गया। एक होता है विद्युत अपघट्य, एक होता है विद्युत अनपघट्य। इलेक्ट्रोलाइट और गैर इलेक्ट्रोलाइट। इलेक्ट्रोलाइट और क्या? गैर इलेक्ट्रोलाइट। हो गया। यहाँ कभी कभी चला शुद्ध जल दे देता है, आ कभी कभी क्या करता है, एक ऑप्शन में कहेगा किसमें धारा का प्रवाह नहीं होता है, एक ऑप्शन वर्षा का जल, एक ऑप्शन आसुत जल भी दे देगा, तो आंसर क्या मारना? वर्षा का जल। दोनों में से कोई एक चुनना होगा तो क्या मारेगा? वर्षा का जल। ये ध्यान रखिएगा। अगर कह दे किसमें विद्युत धारा का प्रवाह नहीं होता है, एक ऑप्शन दे दे चला वर्षा का जल, और एक ऑप्शन दे दे क्या? आसुत जल, तो क्या मारिएगा आंसर? हाँ, वर्षा का जल की आसुत जल, धारा का प्रवाह नहीं होता, धारा का, धारा का प्रवाह नहीं होता। एक ऑप्शन दे देगा आपको वर्षा का जल, कौन जल?
वर्षा का जल, और दूसरा ऑप्शन दे देगा आशुत जल। बताइए क्या हो जाएगा आंसर? कौन जल हो जाएगा? वर्षा का जल। अब वर्षा का जल नहीं रहेगा तब क्या मारिएगा? आसुत जल। आसुत जल भी एक प्रकार का क्या है? शुद्ध जल है। आसुत जल एक प्रकार का क्या है? शुद्ध जल। ये चला बेसिक से दो तीन क्वेश्चन रहबे करता है। जैसे पोर्सलिन वाला क्वेश्चन था, सीरीज वाला क्वेश्चन था कि तीन बल्बों को कैसे कंट्रोल किया जाता है। बेसिक से दो तीन पचास में तीन क्वेश्चन रहेगा, एकदम फिक्स है। सेल में तो सेल डीएमआरसी में तो पंद्रह क्वेश्चन पचहत्तर में, बारह से पंद्रह क्वेश्चन। ई तुम्हारा बिहार ELECTRICITY की बात करो या रेलवे की बात करो तो बिहार ELECTRICITY में तीन क्वेश्चन, और रेलवे की बात करो जो अभी हम पढ़ा रहे हैं बहुत चीज मेरे किताबों में नहीं है, हम उसको जोड़ जोड़ के तुमको पढ़ा दे रहे हैं। बहुत सारा ऐसा चीज है जो किताब में नहीं है लेकिन थोड़ा हम पढ़ाएँगे। जैसे अभी देखो बिहार ELECTRICITY का ही क्वेश्चन है कि हम लोग जो यूज करते हैं चला जितना भी कुचालक है, तो कुचालक के रूप में हम लोग किसका किसका यूज करते हैं? एगो पोर्सलिन का यूज करते हैं, एगो अबरक का यूज करते हैं, आ एगो चीनी मिट्टी का यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं? बहुत बच्चे पोर्स-, चीनी मिट्टी को ही पोर्सलिन समझते हैं। रफली हम लोग साइंस में बता देते हैं कि दोनों एक के है, लेकिन है दोनों अलग अलग। चीनी मिट्टी चीनी मिट्टी है और पोर्सलिन पोर्सलिन है। इसका उपयोग हम लोग ट्रांसमिशन में करते हैं। इसका उपयोग किसमें करते हैं? ट्रांसमिशन में करते हैं। अबरक का उपयोग हम लोग इलेक्ट्रिक आयरन में करते हैं, इलेक्ट्रिक आयरन में करते हैं। और ये जो चीनी मिट्टी है इसका प्रयोग कहाँ करते हैं? हीटर में। आई सब विद्युत का क्या है? कुचालक है। और एक है रबड़, रबड़ का उपयोग कहाँ करते हैं? दस्ताना में। अब ई क्वेश्चन जो तुमको पूछा था, एक मिनट रुक जा मेरी जान, हम बोले तुम पहले हमसे पढ़ा होगा यही चैप्टर, अभी पढ़ोगे दोनों में आसमान धरती का फर्क हो जाएगा। कोई भी चैप्टर अभी हम पढ़ाएँगे तो एकदम डिटेल में पढ़ा देंगे और इसके बाद तुमको किसी एग्जाम के लिए अलग से पढ़ने की कोई आवश्यकता नहीं। अब देखो क्वेश्चन, ये तुम्हारा बिहार ELECTRICITY का क्वेश्चन है, बिहार ELECTRICITY 2018 का क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन है कि ट्रांसमिशन लाइन में कुचालक पदार्थ के रूप में किसका उपयोग करते हैं? किसका उपयोग करते हैं? पोर्सलिन, ठीक है। और अगर पूछ देगा इलेक्ट्रिक आयरन में कुचालक पदार्थ के रूप में अबरक, ची-, हीटर में किसका? चीनी मिट्टी का। और, अ, दस्ताना किसका बना होता है? रबर का। और अगर तुमको पूछ देगा अबरक की बात करोगे, सब पोर्सलिन हो गया, ये उष्मा का कुचालक, ये भी उष्मा का कुचालक, ये भी उष्मा का कुचालक, लेकिन अबरक के साथ ये मामला है इकलौता कि ऊष्मा का ये क्या है? सुचालक। अब बाकी सब विद्युत का भी कुचालक है और ऊष्मा का भी कुचालक है। ये जो बाकी तुम देख रहे हो, ये जो बाकी तुम देख रहे हो दोस्त मेरे, ये जो बाकी तुम देख रहे हो कौन कौन, एगो ये, एगो ये, एगो ये, ये ऊष्मा का भी कुचालक है, विद्युत का तो है ये है, ऊष्मा का भी क्या है? कुचालक है। जल्दी लिख, जल्दी लिख। हो गया। सब मामला चला अलग अलग है। हम तो कुछ भी नहीं छोड़ेंगे जितना हमारा पास नॉलेज है, बाकी तो ऊपर वाले पे छोड़ दो। हम लेकिन तेरा एक एक बात बता देंगे। हम कहते हैं चला अबरक को इसीलिए तो यूज करते हैं इलेक्ट्रिक आयरन में कि उष्मा का स्थानांतरण कर सके लेकिन विद्युत का ना करें। अब बात बाकी देखो, पोर्सलिन उष्मा विद्युत दोनों का कुचालक, चीनी मिट्टी उष्मा विद्युत दोनों का कुचालक, रबर उष्मा विद्युत दोनों का कुचालक। सही है? चलिए लिख। यही क्वेश्चन था चला बिहार ELECTRICITY में था ना कि भैया बता, हम इसके खानदान में इससे ज्यादा क्वेश्चन नहीं है जितना बोर्ड पर लिख दिए। खाली इसका ध्यान से स्मरण कर लो तो तुम्हारा काम हो जाएगा। हम बोले थे कि बाबू एगो कॉपी लेके आना, क्योंकि मेरे किताब से एक्स्ट्रा भी हम बहुत सारा चीज तुमको पढ़ाने वाले हैं। आगे बढ़े, आगे बढ़े, बढ़े हो। अब देखो, तो हम ये कह सकते हैं कि ठोस धातु के तार में विद्युत धारा का प्रवाह किसके कारण? मुक्त इलेक्ट्रॉन के कारण होता है, जबकि विद्युत अपघट्य में धारा का प्रवाह किसके कारण होता है? आयन के कारण होता है, यानी धन और ऋण दोनों ना के कारण होता है। अब एक बात बताओ, एकदम सिंपल सा बात। अरे भाई इधर आ जा, एक बात बताओ चला, अगर हम नमक पानी का मिश्रण ले लेते हैं तो जितना ज्यादा नमक टूटेगा उतना ज्यादा आयन बनेगा, बनेगा ना हो। अगर हम नमक पानी के मिश्रण को गर्म करते हैं तो गर्म करेंगे जल्दी घुलेगा कि लेट से घुलेगा? घुलना मतलब आयन में टूटना, टूटेगा तब ना घुलेगा। एकर मतलब जब गर्म करेंगे तो Na plus और Cl minus की संख्या ज्यादा की कम? ज्यादा हो जाएगी ना, क्योंकि कोई भी चीज गर्म करने के बाद क्या हो जाता है? टूटता है। तो भैया अगर कोई भी चीज को गर्म करेंगे तो ये Na plus और Cl minus में टूटेगा, तो टूटेगा तो आयन की संख्या और बढ़ जाएगी। इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि विद्युत अपघट्य को गर्म करने पर, विद्युत अपघट्य को किसको चला?
वैद्युत अपघट्य को अपघट्य को गर्म करने पर, गर्म करने पर क्या होगा? आयन की संख्या में वृद्धि होगी कि कमी होगी? आयन में वृद्धि होगा। आयन में वृद्धि होगा तो चालकता बढ़ेगा। चालकता क्या होगा? बढ़ेगा। और चालकता बढ़ेगा तो प्रतिरोध क्या हो जाएगा? प्रतिरोध, चालकता बढ़ेगा तो प्रतिरोध घटेगा ना हो। चालकता बढ़ेगा, प्रतिरोध क्या हो जाएगा? घटेगा। जल्दी से लिख। एगो कॉपी चला खरीदिए लो, पतला सा व्हाइट पेज का एगो बढ़िया चमचमाता हुआ कॉपी खरीद लीजिए। हो गया? अब चला देखो, इसी में तुमको क्या करेगा, इसी में क्या करेगा, जो क्वेश्चन एक और है आयन में, हम बोले जितना ज्यादा आयन होगा उतना ज्यादा धारा का प्रवाह होगा। तो बच्चा कितना सुंदर प्रश्न ही पूछा है। इसका प्रश्न ये है कि सर ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, क्वेश्चन प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है कि अगर सर, अगर सर, अगर सर हम क्या करते हैं, हम क्या करते हैं कि अगर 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 हम क्या करते हैं कि ये अर्थिंग कर दिए, हम अर्थिंग का प्लेट मान लो ये हम डाल दिए, डाल दिए तो अर्थिंग का प्लेट डाल दिए तो अर्थिंग में चालन अगर ज्यादा होगा तो जल्दी जल्दी इलेक्ट्रॉन को ग्रहण कर पाएगा वो। हम बोले चालन तब ज्यादा होगा जब आयन की मात्रा बढ़ेगी, तो आयन की मात्रा बढ़ेगी तो भैया नमक ऐसा है जो द्रव अवस्था में रहेगा ना तो चालन करेगा। क्या करेगा? ये ध्यान रखना, NaCl क्या है? नमक है, नमक है। आ नमक हम लोग साइंस में पढ़ते हैं, ठोस अवस्था में रहेगा कुचालक और द्रव अवस्था में रहेगा सुचालक। द्रव अवस्था में रहेगा क्या? सुचालक। बोलो हाँ। तो हम क्या करते हैं, ये अर्थिंग में नमक पानी का मिश्रण डाल देते हैं द्रव अवस्था में। कौन अवस्था में? आई टूट जाता है Na plus और Cl। जब Na plus और Cl minus में टूट जाता है तो चालकता बढ़ती है, चालकता बढ़ती है तो चालन अगर तेजी से होगा तो इलेक्ट्रॉन तेजी से सट सट लेगा कि धीरे धीरे लेगा?
इसीलिए कहते हैं कि जब अर्थिंग में नमक, पानी और कोयला में, कोयला इसलिए डालते हैं कि वो नमी को अधिक समय तक बरकरार रखेगा। बोलो ना तो नमक, पानी और कोयला डाला जाता है ताकि आयन की मात्रा बढ़े और आयन की मात्रा बढ़े तो चालन तेज़ी से। ये वो कॉन्सेप्ट यहीं से है, विद्युत अपघट्य में धारा का प्रवाह किसके कारण होता है? आयन के कारण। तो भैया नीचे ज़मीन में तो नमक है नहीं, नमक है नहीं, नमक हम लोग डालते हैं, वो भी घोल के या घोल के डालते हैं तो आयन की मात्रा ज़्यादा होती है, आयन की मात्रा ज़्यादा होती है तो तेज़ी से इलेक्ट्रॉन डिस्चार्ज होना शुरू हो जाता है। क्लियर है? इसीलिए हम लोग अर्थिंग में नमक पानी का मिश्रण डालते हैं। क्लियर? अब देखो चला, बेसिक में हम चला हर वो क्वेश्चन बता देंगे जो तुम्हारे आज तक के एग्ज़ाम में पूछा है। ठीक है? फिर ध्यान दीजिएगा, कहते हैं ठोस धातु के तार में विद्युत धारा का प्रवाह मुक्त इलेक्ट्रॉन के कारण, जबकि विद्युत अपघट्य में धारा का प्रवाह किसके कारण? आयन के कारण। सही कि गलत? अब बताओ अभी तापमान बढ़ाएँगे तो आयन की मात्रा बढ़ेगी, आयन की मात्रा बढ़ेगी, चालकता बढ़ेगा, और चालकता बढ़ेगा तो प्रतिरोध घटेगा, क्योंकि प्रतिरोध उल्टा होता है चालकता का, प्रतिरोध बढ़ेगा तो चालकता घटेगा। अब देखो चला, आवेश, आवेश क्या है? एकदम आराम से, क्या है चला? आवेश। आवेश किसी पदार्थ का वह गुण है, जैसे चला ये समझो, ये जो चैप्टर हम पढ़ा रहे हैं तो फिजिक्सों में है, फिजिक्स में भी तुमको ये चैप्टर पढ़ना है। अगर तुम टेक्नीशियन के लिए 40 नंबर का साइंस का बात सोच रहे हो अपने दिमाग में, तो 5 से 7 नंबर इसी चैप्टर से रहेगा। और अगर तुम इलेक्ट्रीशियन का ट्रेड टेस्ट में सोच रहे हो कुछ भी, तो अगर कोई भी एग्जाम दोगे तो 50 नंबर का रहेगा तो 3 से 4 क्वेश्चन यहां से रहेगा, और अगर 75 को नंबर का रहेगा तो 6 से 7 क्वेश्चन यहां से रहेगा, जो चैप्टर हम पढ़ा रहे हैं। और साइंस में यही चैप्टर, सेम चैप्टर साइंसों में है, इसको कहते हैं बेसिक ऑफ ELECTRICITY, या ओकरा, ओकरा वहां कहते हैं इलेक्ट्रीशियन, इलेक्ट्रिकल, जो इलेक्ट्रिकल पार्ट वहां हम लोग पढ़ते हैं। इसलिए अब ध्यान दीजिएगा और समझने की कोशिश कीजिएगा। हमने आपको क्या कहा चला कि आवेश क्या है, what is आवेश, what is charge. हम भी आवेश हो सकते हैं, आप भी आवेश हो सकते हैं। आवेश किसी पदार्थ का वह गुण है, अगर जैसे हम किसी से प्यार करने लगेंगे तो हम आशिक हो जाएंगे, हम किसी का खून कर देंगे तो हम मर्डरर हो जाएंगे, हो जाएंगे ना। लेकिन हम आवेश भी हो जाएंगे जब हम किसी को अपनी ओर आकर्षित या विकर्षित करेंगे। अगर कोई मेरे सामने आएगा, मेरे बगल में आएगा, तो हम उसको अपनी ओर खींच लेंगे या हम अपने से दूर धक्का दे देंगे, तो हम आवेश हो जाएंगे। अर्थात अगर हम किसी पर एक बल लगा सके, या तो खिंचाव का या तो धकलाव का, तो हम आवेश हो जाएंगे। बोलो ने, आशिक किसी आदमी का, किसी लड़के का वह गुण है जिससे वह प्यार करता है। मर्डर, मर्डरर किसी आदमी का वह गुण है जिससे वह घोंपता है, खून करता है। बोलो ना तो कहते हैं आवेश किसी पदार्थ का वह गुण है जिसके कारण वह किसी को या तो आकर्षित करता है या तो विकर्षित करता है, या तो आकर्षण या तो विकर्षण। तो यह किसी पदार्थ का गुण है जिसको हम लोग क्या कहते हैं? आवेश। क्या कहते हैं? आवेश। तो एक मतलब एक होता है सजातीय आवेश, एक होता है विजातीय आवेश। ये पता है? सजातीय मतलब एक के जात का, दोनों प्लस प्लस, और विजातीय मतलब अलग अलग। ठीक है? अब चला मामला क्या है कि अगर ये कोई धन आवेश है, ये कोई कौन आवेश है? धन आवेश है, तो धन आवेश, यह आवेश किसी पदार्थ का वह गुण है जिसके कारण वह किसी अन्य आवेश को या तो अपने से दूर धकेलेगा या तो अपनी ओर लाएगा। यही ना किसी पदार्थ का गुण है जिसको हम लोग क्या कहते हैं? आवेश। क्या कहते हैं इसको? आवेश। तो विजातीय, ई प्लस प्लस सजातीय कि विजातीय? सजातीय। ये चला सजातीय आवेशों में विकर्षण और विजातीय आवेशों में आकर्षण। शब्द ध्यान से याद रखिएगा, सजातीय मतलब एक ही समान, विजातीय मतलब अलग अलग। क्लियर है? अब चला कहते हैं, देखो आवेश का जो क्यू, क्यू का नाम सुने हो ना, क्यू से डिनोट करते हैं। किससे डिनोट करते हैं? कहीं कहीं बड़ी क्यू, कहीं कहीं छोटी क्यू से डिनोट करते हैं। और इसका मा, मान होता है क्यू बराबर I T. आई धारा है और टी क्या है? समय। आई धारा है, टी समय। देखो इसको डिफाइन कैसे करते हैं, आई डिफिनेशन से क्वेश्चन रहेगा तो ध्यान से बनाइयो। कहते हैं हम लोग क्यू बराबर क्या होता है? I T. आई बराबर क्यू बाई टी होगा। क्यू क्या है? आवेश। आवेश के ही दो प्रकार हैं, कल पढ़ाए थे धन और ऋण। और ऋण बोले तो इलेक्ट्रॉन। आवेश के कितने प्रकार? एगो प्लस है, एगो आ माइनस बोले तो इलेक्ट्रॉन ना। तो देखो हम ये कहें कि आवेश के किसी भी चीज के बट्टे में टाइम रहता है तो उसको हम लोग समय कहते हैं, दर कहते हैं। किसी भी चीज के बट्टे में टाइम रहेगा तो उसको क्या कहेंगे? दर। किसी भी चीज के बट्टे में टाइम रहेगा तो क्या कहेंगे? किसी भी चीज के बट्टे में टाइम रहेगा तो दर। क्लियर है? तो देखो इसको हम लोग कहते हैं आवेश के प्रवाह की दर को विद्युत धारा कहते हैं, या इसी को डिफाइन करते हैं एकांक समय में प्रवाहित आवेश को धारा कहते हैं। आवेश कह दिए मतलब इलेक्ट्रॉन हो ही ना गया, आवेश कह दिए तो प्रोटॉन हो गया। मतलब ये डिफिनेशन चला चालक तार के लिए भी है और विद्युत अपघट्य के लिए भी है। यहां हम नहीं दिए हैं, यहां इलेक्ट्रॉन, यहां क्या दिए हैं? आवेश। आवेश दे दिए तो धन भी हो गया, ऋण भी हो गया, यानी कुछ चालक तार भी हो गया।
अब विद्युत अपघट्य भी हो गया, पता नहीं बुझा रहा है कि नहीं। तो हम कहते हैं आवेश के प्रवाह की दर को क्या कहते हैं? धारा। इलेक्ट्रॉन के प्रवाह की दर को धारा। चालक तार में आयन के प्रवाह की दर को धारा। विद्युत अपघट्य में बोले नहीं करेगा। या यूँ कहें कि आवेश और समय का अनुपात धारा कहलाता है। इसको अलग अलग तरीके से हम डिफाइन करते हैं। एकांक समय में प्रवाहित आवेश को धारा कहते हैं। आवेश और धारा का अनुपात, आवेश और समय का अनुपात धारा कहलाता। बुझा रहा है? अब चला देखो, अगर हम इसके यूनिट की बात करें तो लड़का क्या करता है, Q बराबर क्या होता है? IT। इसका आवेश का एसआई मात्रक, आवेश आवेश यानी Q का एसआई मात्रक, Q का क्या एसआई मात्रक की अगर बात करोगे तो ये हो जाएगा एम्पियर सेकेंड। देख लो, I का क्या होता है एम्पियर, T का क्या होता है सेकेंड। तो इसको हम लोग एम्पियर सेकेंड पढ़ते हैं। ऐसे रहेगा तो एम्पियर माइनस सेकेंड नहीं पढ़ना है, इसको एम्पियर सेकेंड पढ़ना है। क्लियर है? और एम्पियर सेकेंड को ही हम लोग कुलॉम्ब कहते हैं। क्या कहते हैं चला? एम्पियर सेकेंड को ही क्या कहते हैं? कुलॉम्ब। समझ में आया? अब चला हमेशा ध्यान, अच्छा बताओ, वोल्टेज का एसआई मात्रक वोल्ट, धारा का एसआई मात्रक एम्पियर, पावर का एसआई मात्रक वाट, प्रतिरोध का एसआई मात्रक ओम। क्लियर है ना? अब चला देखो, कहते हैं आवेश का एसआई मात्रक, या तो आप एम्पियर सेकंड कह दीजिए या कुलॉम्ब कह दीजिए। आवेश का एसआई मात्रक एम्पियर सेकंड या कुलॉम्ब। एकदम अभी चला हम जीरो लेवल से लेके जा रहे हैं तुमको, एकदम जीरो से। बहुत लोगों को आता भी होगा, थोड़ा सा बर्दाश्त करो, बहुत चीज हम थोड़ा सिखा देंगे। चला एकदम फ्रॉम बिगनिंग, हम तुम ये मान लिए कि थोड़ा कुछ नहीं आता है। आवेश के प्रवाह की दर को क्या कहते हैं? धारा। ये हमेशा ध्यान रखिएगा, ये रूल चला हर जगह लागू होता है। हम जो कहे ना एम्पियर सेकेंड यही हो जाएगा कुलॉम्ब, बोले ना, तो ये हर जगह लागू होता है। जैसे आप बोलोगे कहाँ लागू होता है, इस टाइप से यूनिट आप निकालना सीख जाइए। जैसे P बराबर होता है चला VI, P बराबर होता है V स्क्वायर बाय are, और P बराबर होता है आई स्क्वायर आर. ये फॉर्मूला पढ़े हैं। अच्छा एक क्वेश्चन यहां से समझिए कि अधिकतर जगहों पर आपको पूछने को मिलेगा, पूछा जाता है। इसको बताइए, हम शक्ति के ये पावर है, ये वोल्टेज है, ये करंट है, ये रेजिस्टेंस है। Power, voltage, current, resistance. P for power, V for voltage, I for current, R for resistance, बोलते हैं ना। तो इसका यूनिट अगर हम निकालेंगे चलाती हो जाएगा वोल्ट एम्पियर, वोल्ट एम्पियर। ये V for voltage, voltage का क्या होता है वोल्ट, I for धारा, धारा का क्या होता है एम्पियर। और यहां फिर V four क्या हो जाएगा वोल्ट, तो ये हो जाएगा वोल्ट का स्क्वायर आ बटा ओम। बोलो हाँ। आ यहाँ अगर कहेंगे तो क्या क्या कहेंगे? आई फॉर एम्पियर, एम्पियर का स्क्वायर ओम। आ इसको भी हम वाट कहते हैं, इसको भी हम वाट कहते हैं, इसको भी हम वाट कहते हैं। और चला क्वेश्चन तो बड़ा नॉर्मल पूछता है कि बताइए फलना बात और चिलना बात, लेकिन चला क्वेश्चन को पकड़ में तब आएगा जब आप उसके हर चीज को जानते हैं, नहीं तो क्वेश्चन पकड़ में नहीं आएगा। हम यहाँ क्या किए, Q बराबर क्या बोले, IT। आवेश का एसआई मात्रक कूलम्ब होता है, सब जानता है, कौन नहीं जानत है जग में, सब जानत है कि आवेश का एसआई मात्रक कूलम्ब। लेकिन आप ये भी जानिए कि आवेश का एसआई मात्रक एम्पियर सेकेंड भी होता है, शक्ति का एसआई मात्रक वाट भी होता है, लेकिन आप जानिए वोल्ट एम्पियर भी होता है, वोल्ट स्क्वायर बाय ओम भी होता है, एम्पियर स्क्वायर ओम भी होता है। और इस सब जगह जो फॉर्मूला का वेरिएशन है वहां ये लागू होता है। बताओ उष्मा का एसआई मात्रक क्या, जूल होता है। और आप सोच सकते हैं कि उष्मा का एसआई मात्रक एम्पियर स्क्वायर ओम सेकंड भी होता है। कैसे किए आप समझ गए होंगे। ये सब रट्टा नहीं मारना है, अपने आ जाएगा। अभी तोरा एकदम साफे नहीं बुझा रहा है, कोई बात नहीं, क्योंकि तू ये फॉर्मूला जानता नहीं है, जानता नहीं तो तोरा आएगा नहीं। लेकिन हम तो एक बार बार पढ़ाएंगे, अपने आ जाएगा तुमको, एकदम टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। और अगर जैसे हम लोग कहते हैं उष्मा का एसआई मात्रक, उष्मा का एसआई मात्रक क्या कहते हैं, जूल। उष्मा का एसआई मात्रक हम लोग कहते हैं चला जूल। तो H बराबर फॉर्मूला होता है I square R T. I square R T तो ampere square ohm, ampere square ohm second, ये बराबर हो जाएगा जूल के। पता नहीं बुझा रहा है कि नहीं। ये चला एक जगह बता दिए, सब जगह लागू होगा, जहां जहां जो जो फॉर्मूला मिलेगा हर जगह ये बातें लागू होंगी। इसी का एक फॉर्मूला होता है H बराबर V square by R into T. तो V स्क्वायर बोले तो वोल्ट का स्क्वायर बटा ओम सेकंड, आइए बराबर हो जाएगा जूल के। पता नहीं बुझाया कि नहीं बुझाया, बुझा गया? कितने लोगों को ये बात बुझा गया? चला हाथ खड़ा कर दो। पक्का? हम तो चला मेरे औकात के बराबर हम तोरा सब बात सिखा देंगे। जब मेरे औकाते में नहीं रहेगा तो हम कहाँ से सिखाएंगे, तैयो सिखाएंगे। हमरा नहीं अगर लगेगा ना कि हमको ये बात पढ़ाना है और हमरा नहीं आ रहा है तो ओकरा पढ़ लेंगे बढ़िया से, खूब बढ़िया से तोरा और पढ़ा देंगे। लेकिन हम चला अपने तरफ से कोई कटौती नहीं करें। खूब मन लगा के चला आप लोग खाली पढ़िए। अब देखिए इसी इसी बात पर चला हम लोग लेते हैं Q बराबर क्या, IT। क्या लेते हैं, Q बराबर IT लेते हैं, तो ये हो जाएगा एम्पियर सेकंड। एम्पियर सेकंड हुआ। आवेश का एक एक मात्रक तो हम लोग कूलम्ब जानवे करते हैं, आ एम्पियर सेकंड को ही तो हम लोग कूलम्ब भी कहते हैं। बुझा रहा है? आ इसका सीजीएस मात्रक होता है स्टेट कूलम्ब। कौन कूलम्ब? अब देखो आवेश का डिफिनेशन क्या है। आवेश का डिफिनेशन है यह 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 यह।
हाँ भाई, आउट ऑफ़ स्टेट वाले भी भर सकते हैं। कहते हैं यह किसी पदार्थ का वह गुण है जिसके कारण कोई वस्तु वैद्युत आकर्षण या विकर्षण का अनुभव करती है। जैसे मेरे, हम अगर आवेश हैं तो हम या तो आकर्षण का अनुभव करेंगे या तो विकर्षण, या तो खुद पर या दूसरे पर। बोलो हाँ। अब बताओ, चला कहते हैं आवेश का एसआई मात्रक कुलम और आवेश का सीजीएस मात्रक स्टेट कुलम। एक कुलम बराबर होता है one by ten EMU या तीन गुना दस पर पावर आठ ईएसयू। ईएमयू बोले तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक यूनिट और ईएसयू बोले तो इलेक्ट्रोस्टैटिक यूनिट। ये वैल्यू आपको याद रखना चाहिए। एक कुलम बराबर होता है, जैसे चला एक किलोग्राम बराबर एक हज़ार ग्राम होता है ना, वैसे ही समझिए कि एक कुलम बराबर कितना ईएसयू, तीन गुना दस के पावर नौ ईएसयू। बोलो हाँ। और देख लो हम यहाँ लिख दिए आवेश का सही मात्रक कुलम तो सब जानता है, आप अब जानिए आवेश का मात्रक एम्पियर सेकेंड भी है। अब इसको देख के अचंभित होने की आवश्यकता नहीं है। आवेश का एक मात्रक एम्पियर सेकेंड, आवेश का एक मात्रक क्या है? एम्पियर सेकेंड होता है। पता नहीं बुझा रहा है कि नहीं। तो हम ये कह सकते हैं चालक तार में विद्युत धारा का प्रवाह मुक्त इलेक्ट्रॉन के कारण, वैद्युत अपघट्य में विद्युत धारा का प्रवाह आयन के कारण, आयन के कारण, और थिंग में हम लोग पानी, नमक पानी डालते हैं तो आयन की मात्रा में वृद्धि होती है। आप गर्म करेंगे तो आयन की संख्या बढ़ेगी, आयन की संख्या बढ़ेगी, चालकता बढ़ेगा, चालकता बढ़ेगा प्रतिरोध घट जाएगा, चालकता बढ़ेगा प्रतिरोध घट जाएगा, चालकता बढ़ेगा प्रतिरोध घट जाएगा, क्योंकि चालकता और प्रतिरोध में उल्टा संबंध है कि सीधा? <laughs> कैसा संबंध है? उल्टा संबंध होता है। और आवेश का एसआई मात्रा कुलम भी है, एम्पियर सेकंड भी है, स्टेट कुलम भी, एम्पियर सेकंड भी एसआई मात्रक है। कौन मात्रक है? खाली स्टेट कुलम जो है वो क्या है? सीजीएस मात्रक। स्टेट कुलम क्या है? सीजीएस। ये तो जानता है लाइक चार्ज में क्या होगा, प्लस प्लस में आप प्लस माइनस में आकर्षण, इस सबको पता होता है। बोलो हाँ। अब चला देखो, ये कंप्लीट एकदम हम जीरो लेवल से लेके चल रहे हैं, और चला उस लेवल तक भी लेके चलेंगे कि भैया घर में, पूरे घर में जो है एक बोर्ड में आठ सौ वाट का है होना चाहिए, ठीक है ना। बिहार ELECTRICITY का क्वेश्चन है 2018 का कि एगो बोर्ड में जो है मैक्सिमम कितना वाट चलेगा, 800। वहां तक भी तोरा लेके चलेंगे और वो भी तोरा पढ़ने को मिलेगा। का 800 के 8000।
डाउट हो रहा है कि आठ हज़ार वाट होगा तो बहुत ही ज़्यादा हो जाएगा। अरे चला एगो पंखा पैंसठ से पचहत्तर वाट है, बल्ब तो और दस वाट है तो जुलुम नहीं हो जाएगा आठ हज़ार होगा तो। क्लियर है? यहाँ तक कोई चला दिक्कत है तो बताओ। है? पक्का? खाली क्लास चला नहीं छोड़ना। नहीं छोड़ेगा। और हम इस बैच में आठ बजकर दस मिनट तक कोशिश करेंगे आ जाने का। चला मेरा भी क्लास रहता है, तेरहवां क्लास तो और ले रहे हैं। एक बाद एक क्लास और अभी दस मिनट बाद तोरा लाइव मिल जाएँगे हम यूट्यूब पे। दस से पंद्रह मिनट, नौ बजकर बीस मिनट में। तनी रहम हमरो पे खाओ। रही बात कोर्स कंप्लीट करने की, हम करवा देंगे पूरा एकदम खूब बढ़िया से, आप निश्चिंत रहिए। आज की कार्रवाई यहीं तक।
आरओ लेवल का सर वो भी लगेगा।